है आइड यहां पर realme ने लॉंचे दिया अपना नया फोन did we three और यहां पर market नियुट्वी और पूरकेट मॉल्इद सब गया realme 3 की चरचा चर लेगी क्योंकि काफी सही प्राइस और ये मिंदब सब तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, तो गाइस मेरा नाम है अमन्द सचान और आपका मारे चैनल टेक्स एन फेक्स में बहुत बहुत स्वागत है, तो आई शुरू करते हैं तो गाइस यहाँ पर करते हैं जल्दी से क्विक चेन बॉक्शिंग तो यहाँ पर उनलोग कुछ करना नहीं है, पीला सा बड़ा सा डबबा दिया गया, ग्रे गलर का उपर से बड़ा सा थ्री लिखा हुआ है, यहलो गलर से रियल मी, और फिर यहाँ से अमनलोग बडबा खो का दो एंपेर वाला चार्जर रह वही है, और यहाँ पर डेटा के बड़ल माइक्रो इस भी मिलती है, तो अभी आप लोग आते हैं अपने फोन पर यहाँ सामने देख सकते हैं, आप यहाँ पर एकदम ग्रेडियंट मैंने कलर लिया हुआ हुआ है, मतलब यहाँ जो कई में काफी सही लग रहा है, अगर आप इसको कंपेर करें तो थोड़ा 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 आप कंपेर कर सकते हैं, जो ओपो एक बार आया था, मतलब आभी कुछ दिन पहले स्टेरी परपल स्पेशल एडिशन, तो वहाँ पर भी ऐसा ही कुछ ग्रेडियंट था, मतलब ऐसा परपल करें, उसमें तो खैर पूरे ही परपल था, पूरे में ग्लीटर लगे हुए थे, लेकिन यहाँ पर भी अगर आप ध्यान से देखें, तो ग्लीटर से यहाँ पर आपको थोड़े बहुत देखने को मिल जाते हैं, और उपर की तरफ ऐसे आते हुए, तो वो ची प्रफोन के अंदर, और अभी आप देख से थे, फोन की जो स्क्रीन है, वो बहुत ही सही है, मतलब एक चीज़ में आपको बता दूँए, यहाँ पर फोन की स्क्रीन हो, HD+, हो HD+, नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप मतलब कह नहीं सकते हैं, कि यह HD+, हो क्योंकि फोन का जो experience है, इमर्सिव है स्क्रीन का तो वो मुझे काफी सही लगा ओवरॉल स्क्रीन बहुत ही सही लग रही है अगर आप सोच रहे हैं कि यहां पर स्क्रीन आपको इसको बहुत स्मूधर बना दिया एस कंपेर टू लास्ट जो कलर ओएस ता 5.2 या फिर 5 उसमें वहां पर क्या था कि मतलब मैं अपना परसनल अगर एक्स्पीएंस दू तो वहां पर इतना कुछ मुझे खास ने लिगा क्योंकि वह थोड़ी से मुझे मतलब उसका जो पुरा यूँजर इंटर्फेस तो वह थोड़ा सा बगी लगता दा और मतलब ऐसा कुछ खास ने लगता था ओके ओके लगता दा लेकिन यहां पर OS 6 में बहुत सारे fix किये गया है bugs को और बहुत सारी चीजों को fix किया गया है upgrade किया गया है काफी चीजों को सबसे main highlight इसका camera camera को उतने बनिया तरीके से upgrade किया है बहुत धेर सारे features डाल रखें camera में अभी आते हैं हम लोग अपनी settings में setting में यहाँ पर आने के बाद अगर about phone वाले section में जाते हैं तो यहाँ पर आपको वही सारी चीज़े मिल जाती है model number color wise वर्ज़र 6.0 और यहाँ पर android version 9 octa core का processor RAM 3GB 32 storage और तो यह सारी चीज़ें बाकि यहाँ पर बात करें phone के processor की Helio of P70 का आपको धमदार processor मिल जाता है आपको यहाँ पर दो variant में available है 3GB RAM 4GB RAM में आपको यह आले जो price है वो यह वाले phone की price है 3GB RAM वाले की वह 9000 रुपए है मतलब 8999 रुपए है और गाईज अभी बात करते हैं जारा camera के बारे में 8 है मतलब कि यहाँ पर आपको low light में बहुत ही बढ़िया photos मिलने वाली है और यहाँ पर जो friend camera वो आपको 13MP का मिल जाता है जिसमें कि आपको f2.0 का aperture मिल जाता है मतलब friend camera को भी काफी सही किया गया है जो back में dual camera दूसरा camera आपको 2MP का मिलता है वो इतना कुछ खास नहीं लेकिन वो depth sensing के लिए लगाए गया मतलब आपको background को blur करने के लिए तो अभी camera open करने के बाद यहाँ पर camera में बहुत सारे आपको नया options मिलते है सबसे अच्छी चीज तो यहाँ पर camera में option दिया गया यहाँ पर आपको chroma boost का यह chroma boost मुझे personally बहुत साही लगा क्योंकि मैंने बहुत सारे samples लिए तो chroma boost on करने के बाद फोटो के color वो इतने enhanced हो कि आती तो फोटो पूरी natural लगती थी और extra colors दिखते तो और ज्यादा बढ़िया आती थी फोटो वो नया फीचर दिया गया वो मुझे काफी साही लगा इसके लाव है आप पर beauty mode में आपको बहुत सारे friend camera को अगर सुच करते हैं तो वहाँ पर अगर आप यहाँ पर beauty वाले option में एक लड़की बनी होई उस पर click करते हो यहाँ पर आपको धेड़ सारे पूरा beauty color आपको मिल जाता है फोन की अंदर मतलब इतने भर के रखें यहाँ पर futures आपके beauty वालर वाले कि यहाँ पर smoothen कर सकते हैं आप face को thin कर सकते हैं small कर सकते हैं chin को कम कर सकते हैं eyes जो है बड़ी बड़ी कर सकते हैं hidden जैसी eyes और nose को smaller कर सकते हैं touch up 3D मतलब इतने धेड़ सारे option है मतलब यहाँ पर कोई इंसान एकदम बेकार दिखता हो एकदम बेकार तो मतलब यहाँ पर इस phone को ले लो आप आप फोटो लेके एकदम must edit करके इसको यहाँ पर touch up अचप देख एकदम eyes आइस बड़ी करके अगर आप फोटो देते हो नो इकता मतलब मैं बता नहीं सकता हो पहचान नहीं पाऊग realme 1 vs 2 vs 3 का एक भी वीडियो हम लोग जल्दी upload करने वाले वीडियो पूरा shoot हो चुका है next 2-3 दिनों के अंदर हम लोग चाहेंगे कि वह upload हो जाया मतलब कोशिश करेंगे पूरा और यहाँ पर आपके स्क्रीन में कुछ samples हो रहे होगा realme 3 से लिए हो है मतलब कि बहुत ही सही बहुत धेर सारे similar objects फोटो लेते हैं तो वहाँ पर यह थोड़ा confuse जाता कि किसको blur करना किसको focus में रखना है लेकिन अगर बात करें normal फोटो की तो वहाँ पर बहुत बड़ी है अमड़ी है इसने photos ली आप देख सकते हैं यहाँ यहाँ पर college ground की photos है कुछ यहाँ college campus के अंदर कि क्योंकि मैं होसल में रहता हूं तो यहीं पर मैंने सारी photos ली और बहुत ही सही photos आई बहुत डेर सारी photos आपकी screen में आ रहे होगी तो overall मुझे camera बहुत शहीं लगा बैटरी 4230 mh की बिलती है तो वह चीज़ काफी सही है बात करें fingerprint sensor और face unlock की fingerprint sensor मैं यहाँ पर चेक किया तो fingerprint fingerprint sensor बहुत fast है इतना fast नहीं सेम है लेकिन फिर भी काफी जल्दी है लेकिन लेकिन यहाँ पर बात करेंगा face unlock की तो वह ultra fast है अब यहाँ पर एकदम सही हो detect करता है नहीं मतलब ऐसा तो नहीं कि similar faces के साथ भी खुल जाएगा वह सब मैंने चेक नहीं किया लेकिन यहाँ पर प्रीन से light आती है वह face पर पड़ती है तो उसी light से वह detect कर लेता है मतलब तो उसमें भी खोल रहा था तो वह चीज मुझे काफी सही लगी मतलब रात आत में कभी-कभी ऐसा होता था कुछ फोच में रात में आपने face unlock लगा रखा और रात में आप चेक कर रहे हैं तो मतलब लेकिन realme काफी सही है तो उमीद आपको वीडियो पसंद आओगा और आज के लिए स्फ इतना ही रखते हैं बाकि हम लोग कुछ next वीडियो के बिली छोड़ देते हैं कि realme का एक और वीडियो अम लोग बनाएंगे आपर तीनों comparison सारी चीज़ों का PUBG का comparison और सब कुछ तो व कि अलाई